सर्वे भवन्तु सुखिन। अपने मन को अब तू मना ले, शुद्ध स्वरूप को लक्ष्य बना ले। भाग छह। जो गुरु उपदेश के अनुरूप ग्रहण करें। ऊपर मेरा नाम लिखा है, अंदर यह पैगाम लिखा है। ओ संसार में रहने वाले, कर्म की मार को सहने वाले, काल अनंत से घूम रहा तू, नश्वर सुख को चूम रहा तू। ऊपर मेरा नाम लिखा है, यानी कि जब कोई ज्ञान गुरु के संपर्क में आता है, शिष्य के कान गुरु की वाणी के संपर्क में आते हैं, या शिष्य की आंखें गुरु की कलम का लिखा हुआ पति है, तो समझ लें कि गुरु द्वारा लिखी गई चिट्ठी सुनने वाले पने वाले शिष्य को प्राप्त हो गई है और यह चिट्ठी इतनी लंबी है कि एक बार में पूरी नहीं हो सकती। इस चिट्ठी को पढ़ने के लिए काफी समय लगता है, इसीलिए बार-बार सत्संग किया जाता है, इसीलिए समझाने के लिए ग्रंथ लिखे जाते रहे हैं। अब यह चिट्ठी पढ़ने के बाद कुछ शिष्य तो अर्जुन, कर्ण, एकलव्य की तरह सिद्ध हस्त हो जाते हैं और कुछ में कमी रह जाती है। कुछ ज्ञानी होने के बाद भी रावण की तरह अज्ञानमय कर्म करते हैं और कुछ दुर्योधन की तरह अपने संस्कार अपनी प्रवृत्तियों के कारण नहीं चाहते हुए भी ज्ञान के विपरीत कर्म करते ही रहते हैं और अपना जीवन जीते जी ही तबाह कर लेते हैं। जैसा कि दुर्योधन ने स्वीकार किया था कि मुझे पता है कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे संस्कार मेरी प्रवृत्ति के कारण मैं नहीं चाहते हुए भी गलत करता रहता हूँ। इसी तरह धृतराष्ट्र ने कहा कि मुझे पता है कि क्या गलत है और क्या सही, लेकिन जब दुर्योधन मेरे पास आता है तो मेरी बुद्धि को पता नहीं क्या हो जाता है कि पुत्र मोह वश में उसकी गलत बातों को भी मान लेता हूँ। इस संसार में अधिकतर लोग लोकेशना, पुत्रेषणा, वित्तेषणा में ही पूरा जीवन बिता देते हैं, यानी कि इस संसार में विद्यमान पदार्थ शक्लों की तृष्णा चाह में ही सारा जीवन बिता देते हैं और इनकी तृष्णा चाह प्यास ही उनके बंधन को और प्रगाढ़ बना देती है। तो चिट्ठी का लेखक तो मार्गदाता ही है, क्योंकि ज्ञान तो अदृश्य रूप से सभी के अंदर समाहित है और जो अपने अंदर के पाप से परे हो जाता है उसके अंदर वह ज्ञान उजागर होने लग जाता है और वह मार्गदाता निस्वार्थ भाव से सबको वह ज्ञान प्रदान करने लगता है। किसी अपवाद को छोड़कर इस संसार में जो भी आता है वह पहले घुटनों के बल चलता है, उसके बाद ही वह अपने पैरों पर खड़ा हो पाता है। कोई ऐसा नहीं जो पैदा होते ही चलने लग जाता हो। इसी तरह गुरु जन्म से पैदा नहीं होते, अपितु गुरु बनते हैं ज्ञान के अनुरूप किए गए सत्कर्मों के कारण। एक सामान्य शिष्य और गुरु में केवल इतना ही अंतर है कि जो गुरु मार्गदाता बना है उसने यह लक्ष्य जन्म से प्राप्त नहीं किया है, अपितु अपने सत्कर्मों के आधार पर प्राप्त किया है।
शुरू में अधिकतर सभी अल्पज्ञ होते हैं, चाहे वह गुरु हो या शिष्य, लेकिन ज्ञान और निष्काम कर्म रूपी तपस्या के बल पर एक शिष्य गुरु में परिवर्तित हो जाता है अथवा गुरु के समतुल्य हो जाता है। तो जो वर्षों ज्ञान रूपी अग्नि में कर्म रूपी तप से तपा वह कोयले शिष्य से हीरा गुरु बन गया। लगातार सात।